मित्रों, मैं RAJESH SHUKLA आपके YouTube channel aim changer 2.0 पर आपका स्वागत करता हूँ। इस श्रृंखला में आज हम CTET के लिए हिंदी का दूसरा प्रैक्टिस ले प्रैक्टिस सेट लेके आगे चल रहे हैं। इसमें हमने अत्यंत महत्वपूर्ण प्रश्नों को संकलित किया हुआ है जो आपके प्रश्नों में आ चुके हैं। तो आइए समय को न गंवाते हुए हम पहला प्रश्न देखते हैं। पहला प्रश्न है, माधुरी पढ़ते समय कभी-कभी वाक्यों शब्दों की पुनरावृत्ति करती है, इसका यह भाषाई व्यवहार यह दर्शाता है कि, अब क्या दर्शाता है, आइए विकल्प देखते हैं। विकल्प ए है, वह समझ के साथ पढ़ने की कोशिश कर रही है। विकल्प बी, वह अटक अटक कर ही पढ़ सकती है। विकल्प सी, उसे पढ़ना बिल्कुल नहीं आता और वह पढ़ने में ज़्यादा समय लेती है। अब ध्यान में रखना है कि शिक्षण से जो भी प्रश्न बने आपको दो तीन चीज़ें बिल्कुल काट देनी है। एक, रट्टा मारना, ठीक है, ऐसे ऑप्शन को आप तुरंत काट दीजिए जो विद्यार्थी अथवा छात्र से छात्र का छात्र की क्षमता का विरोध कर रहे हो। तो आइए नीचे से देखते हैं विकल्प डी से, उसे पढ़ने में ज़्यादा समय लेती है, तो ये बाल केंद्रीय शिक्षा का हनन कर रहा है, ये वैसे ही कट गया आपका विकल्प। उसे पढ़ना बिल्कुल नहीं आता, पढ़ना ना आता तो किस लिए विद्यालय ही जाती, ये भी बाल केंद्रीय शिक्षा का हनन हो रहा है, अतः ये विकल्प भी कट गया। वह अटक अटक कर ही पढ़ सकती है, ही जहां पर ही केवल सिर्फ ऐसे शब्द देखिए आप उस विकल्प को तुरंत काट दीजिए। इस प्रकार विकल्प ए आपका क्या है, सही है। क्या है कि इसमें कहा जा रहा है कि माधुरी पढ़ते पढ़ते कभी कभी वाक्यों शब्दों शब्दों की पुनरावृत्ति करती है। इसमें क्या होता है कि जब कोई विद्यार्थी पढ़ते समय कभी कभी वाक्यों शब्दों की पुनरावृत्ति करता है तो उसका यह भाषाई व्यवहार दर्शाता है कि वह समझ के साथ पढ़ने की कोशिश कर रहा है। इसलिए माधुरी का वाक्यों का दोहराना एवं शब्दों की पुनरावृत्ति यह दर्शाता है कि वह समझ के साथ पढ़ने की कोशिश कर रही है। इस प्रकार विकल्प ए आपका क्या होगा, सही हो जाएगा। अगला प्रश्न देखते हैं। अगला प्रश्न है, उसने पढ़ा, उसने खाया और उसने चीखा जैसे भाषा प्रयोग क्या दर्शाते हैं। तो आइए विकल्प देखते हैं। विकल्प ए है नियम का उल्लंघन, बी संदर्भ की समझना होना, सी नियम कंठस्थ ना होना और डी नियम का अतिसामान्यीकरण। अब ये देखिए कि यहाँ पे नियम का उल्लंघन, नियम का उल्लंघन ऐसे शब्द तो बिल्कुल कट जाएंगे जो नकारात्मक दर्शा रहे हो। संदर्भ की समझ ना होना, अगर उसे संदर्भ की समझ ना होती तो पढ़ ही कहाँ पाती, ठीक है। तो ये विकल्प भी आपका क्या हो गया, कट गया। नियम का नियम कंठस्थ ना होना और नियमों का अतिसामान्यीकरण, इस प्रश्न के अकॉर्डिंग आपका जो विकल्प सी होगा वो सही होगा, ठीक है, क्योंकि अब कंठस्थ होने का तात्पर्य यहाँ रटना रट्टा मारने से नहीं है, ठीक है, यहाँ रट्टा मारने से नहीं है, यहाँ कंठस्थ का मतलब समझ से है। ठीक है, यहाँ पे आप कंफ्यूज मत होइएगा। नियम कंठस्थ ना होने का तात्पर्य है, कंठस्थ का तात्पर्य समझ से है, उसे नियम का नियम का समझ नहीं है। यही कारण है कि वो ऐसे भाषा प्रयोग का प्रदर्शन कर रहा है। और नियमों का अतिसामान्यीकरण, अतिसामान्यीकरण यदि उसे नियम के विषय में पता होता तो ऐसी गलती ना करती, यदि करती भी तो उसे कुछ ही गलतियां होती। ठीक है, इस प्रकार ये देखा जा रहा है कि यहाँ पे उसे नियम की समझ नहीं है और इस प्रकार विकल्प सी आपका क्या हो जाएगा, सही हो जाएगा। अगला प्रश्न देखते हैं, व्याकरण शिक्षण के संबंध में कौन सा कथन सही है? अब व्याकरण शिक्षण के संबंध में देखना है हमें, तो आइए विकल्प देखते हैं। व्याकरण शिक्षण के लिए समय सारणी में अलग से काव्यांशों की व्यवस्था होनी चाहिए। अगला, भाषा प्रयोग की अपेक्षा भाषा नियमों को ही महत्व देना चाहिए। अगला, बच्चे परिवेश में उपलब्ध भाषिक प्रयोगों के आधार पर स्वयं भाषा के नियम बनाने की क्षमता रखते हैं। अगला, व्याकरण शिक्षण अत्यंत आवश्यक है। अब प्रश्न देख रहे हैं, व्याकरण शिक्षण के संबंध में कौन सा कथन सही है? पहला विकल्प, व्याकरण शिक्षण के लिए समय सारणी में अलग से, अलग से कौन सा नियम होता है, ये आपका विकल्प ऐसे ही कट गया। ठीक है, अब अलग से मतलब केवल और सिर्फ से आप जोड़ दीजिए इसे तुरंत, वैसे ही विकल्प आपका कट जाएगा। अगला विकल्प है, भाषा प्रयोग की अपेक्षा भाषा नियमों को ही महत्व देना। जैसे आप ऐसे शब्दों को देखिए विकल्प काट दीजिए। ठीक है, अगला विकल्प, बच्चे परिवेश में उपलब्ध भाषिक प्रयोगों के आधार पर स्वयं भाषा के नियम बनाने में क्षमता रखते हैं। अब देखिए, भाषा की क्षमता जो होती है वो जन्मजात होती है, अर्जित करने की क्षमता, ये तो ठीक है, लेकिन यदि नियम बनाना वो सीख ही लेते, यदि स्वयं नियम बनाना सीख ही लेते तो शिक्षक और विद्यालय की आवश्यकता ही क्यों होती? ठीक है, इस प्रकार इस आधार पे आपका विकल्प सी भी क्या हो जाएगा, गलत हो जाएगा। व्याकरण शिक्षण अत्यंत आवश्यक होता है जिसके या जिससे भाषा, जो भाषा का नियम होता है वो सही तरीके से किया जा सकता है। ठीक है, इस प्रकार विकल्प डी जो आपका होगा क्या हो जाएगा, सही हो जाएगा। ठीक है, अब अगला प्रश्न देखते हैं। अगला प्रश्न है, भाषा की पाठ्य पुस्तक में ऐसे पाठ रखे जाएं जो, विकल्प देखते हैं कैसे पाठ रखने रखे जाने चाहिए। केवल व्याकरणिक नियमों का अभ्यास कराते हों, अत्यंत छोटे हों, सरल भाषा से युक्त हों, बच्चों के परिवेश से जुड़े हों। केवल विकल्प ए आप तुरंत काट दीजिए, केवल, सिर्फ, ही, ऐसे शब्दों को देखते ही आप काट दीजिए। अत्यंत छोटे हों, चलिए एक मिनट के लिए मान लेते हैं। सरल भाषा से युक्त हो, चलिए ये भी एक मिनट के लिए हम मान लेते हैं कि सही है।
बच्चों के परिवेश से जुड़े हों। अब देखिए, ये जो दोनों विकल्प है, यानी बी और सी जो है, वो डी में समाहित है। ठीक है, इस प्रकार विकल्प डी आपका क्या हो जाएगा, सही हो जाएगा। ठीक है, क्योंकि बी और सी की अपेक्षा जो डी विकल्प है वो आपका स्ट्रांग है। ठीक है, बी और सी जो है वो किसमें समाहित है, डी में समाहित है। बच्चों से, बच्चों के परिवेश में जो जुड़े हों ऐसे ही पाठ्य पुस्तकों का निर्माण करना चाहिए। ठीक है, इस प्रकार विकल्प डी आपका क्या है, सही है। अगला प्रश्न देखते हैं। कक्षा में मौजूद बहुभाषिकता, कक्षा में मौजूद बहुभाषिकता क्या है? बच्चों को लक्ष्य भाषा सीखने के लिए हतोत्साहित करना। अगला विकल्प, शिक्षक के लिए एक जटिल और कठोर चुनौती है, भाषा शिक्षण में बाधक है, बच्चों के परिवेश से जुड़े हैं। ठीक है, अब देखते हैं विकल्प ए। विकल्प इसमें क्या है, कक्षा में मौजूद बहुभाषिकता। हमें हमेशा ऐसे प्रश्न जब आए तो इसे आप पॉजिटिव लीजिएगा, हमेशा पॉजिटिव ही चलिएगा, निगेटिव नहीं। ठीक है, अब देखिए सकारात्मक सोच के साथ विकल्प देखिए, हमें सकारात्मक विकल्प ढूंढना है। बच्चों को लक्ष्य भाषा सीखने में हतोत्साहित, हतोत्साहित क्यों करेगा, विकल्प ही कट गया आपका। शिक्षक के लिए एक जटिल और कठोर चुनौती है, ये तो आपका बिल्कुल ही गलत हो जाएगा। अब भाषा शिक्षण में बाधक है, ये भी आपका क्या हो गया, गलत हो गया। बच्चों के परिवेश से जुड़े हैं, आपका ये विकल्प ही यहाँ गलत हो गया है। अब विकल्प क्या होना चाहिए था, आइए हम आपको बताते हैं कि कक्षा में जो मौजूद बहुभाषिकता होती है, इस प्रश्न के लिए माफी चाहते हैं, इसका हम सही विकल्प आपको बता दे रहे हैं कि कक्षा में मौजूद बहुभाषिकता जो होती है, ठीक है, वो भाषा शिक्षण में एक संसाधन के रूप में प्रयुक्त हो सकती है। ठीक है, इसका सही आंसर क्या होगा कि ये भाषा के, भाषा शिक्षण में, भाषा शिक्षण में एक संसाधन के रूप में, एक संसाधन के रूप में प्रयुक्त हो सकती है, संसाधन के रूप में प्रयुक्त हो सकती है। ठीक है, इसका सही आंसर क्या होगा कि भाषा शिक्षण जो होती है, भाषा शिक्षण में जो बहुभाषिकता होती है एक संसाधन के रूप में प्रयोग की जा सकती है। ठीक है, उम्मीद करते हैं ये प्रश्न आप समझ गए होंगे। आइए अगला प्रश्न देखते हैं। द्वितीय भाषा के रूप में हिंदी सीखने का मुख्य उद्देश्य क्या है? द्वितीय भाषा के रूप में हिंदी सीखने का मुख्य उद्देश्य क्या है? आइए विकल्प देखते हैं। मानक हिंदी लिखने में निपुणता प्राप्त करना। अगला, हिंदी और अपनी मातृभाषा को के अंतर को कंठस्थ करना। अगला, हिंदी, हाँ, हिंदी के व्याकरण पर अधिकार प्राप्त करना। अगला, दैनिक जीवन में हिंदी समझने तथा बोलने की क्षमता का विकास करना। ठीक है, अब विकल्प देखते हैं। अब इसमें विकल्प क्या होगा, आइए देखते हैं। विकल्प ए, द्वितीय भाषा के रूप में हिंदी सीखने का मुख्य उद्देश्य क्या? मानक हिंदी निपुणता प्राप्त करना, ये जरूरी नहीं है, ठीक है। निपुणता ही प्राप्त करें ये जरूरी नहीं होता कि उसे निपुणता ही प्राप्त करनी हो। विकल्प बी, हिंदी और अपनी मातृभाषा में अंतर कंठस्थ करना, यहाँ रट्टा मारने की बात की जा रही है। अब रट्टा मारना आपका बिल्कुल गलत हो गया। अंतर कंठस्थ करना ये कौन सा याद करने का तरीका हो गया, ठीक है। विकल्प बी भी आपका गलत है। हिंदी के व्याकरण पर अधिकार प्राप्त करना, अधिकार प्राप्त करना ये तो ऐसे ही गलत हो गया। इस प्रकार विकल्प डी आपका क्या है, सही है। विकल्प डी आपका सही है। द्वितीय भाषा के रूप में हिंदी सीखने का जो मुख्य उद्देश्य होता है वो दैनिक जीवन में हिंदी में समझ तथा बोलने की क्षमता का विकास करना होता है। इस प्रकार विकल्प डी आपका क्या है, सही है। अगला प्रश्न देखते हैं। सपना अपनी कक्षा के बच्चों को मौखिक अभिव्यक्ति के अवसर देने के लिए अनेक क्रियाकलाप करती है। आप निम्नलिखित में से सबसे ज्यादा प्रभावी किसे मानेंगे? कह रहे हैं कि सपना जो अपनी कक्षा के बच्चों को मौखिक अभिव्यक्ति के यानी मौखिक भाषा के रूप में बोलने के लिए अनेक अवसर दे रही है। अब इस क्रियाकलाप में सबसे अधिक महत्वपूर्ण या प्रभावी किसे मानेंगे आप? आइए विकल्प देखते हैं। विभिन्न परिस्थितियों से संवाद अदायगी होगा, अदायगी करना। अगला शब्द को जोर जोर से बोलना। अगला कहानी को बोल बोल कर पढ़ना। अगला समाचार पत्र का वाचन करना। अब आइए विकल्प नीचे से देखते हैं। मौखिक अभिव्यक्त करने का प्रभावी तरीका कौन सा है? समाचार पत्र को पढ़ना ये जरूरी थोड़ी है। कहानी को बोल बोल कर पढ़ना, अब बोल बोल कर पढ़ना ये कौन सी अभिव्यक्ति हो गई? शब्दों को जोर जोर से पढ़ना ये भी कोई अभिव्यक्ति आपकी नहीं है, ठीक है। ये प्रभावी तीनों नहीं है। जबकि विकल्प ए में कह रहा है, विकल्प ए आपका क्या है, सही है। विभिन्न परिस्थितियों में संवाद अदायगी कराना, अदायगी उस अवदायगी में होता अवस्था, ठीक है। इसमें क्या होता है, यदि बच्चा दूसरे बच्चे से, ठीक है, वार्तालाप करेगा तो उसमें क्या होगा कि क्रियाकलाप की जो यानी अधिगम की जो क्षमता होगी वो अधिक तीव्र गति से विकसित होगी, ठीक है। ये वैसे ही सामान्य तरीके से माना जाता है कि जो शिक्षण का तरीका होता है सबसे सबसे बेहतर तरीका होता है डिस्कशन मेथड, ठीक है। यानी एक दूसरे से वार्तालाप करना, विचार विमर्श करना, ये सबसे प्रभावी तरीका होता है, ठीक है। इस प्रकार विकल्प ए आपका क्या है, सही है। अगला प्रश्न देखते हैं। अगला प्रश्न है, सुहेल एक साल पहले असम से पंजाब आया, वह हिंदी भाषा का प्रयोग करते समय त्रुटियाँ करता है। एक शिक्षक के रूप में आप किस कथन को सही मानेंगे? ठीक है, अब आइए विकल्प देखते हैं। सुहेल एक महीने पहले पंजाब आया, आ, एक महीने पहले, प्रश्न एक बार देख लेते हैं, समझ लेते हैं। सुहेल एक साल पहले असम से पंजाब आया। अब एक साल पहले वो असम से पंजाब आया, अब उसे हिंदी बोलने में कठिनाई हो रही है, अब उसके लिए आप क्या करेंगे?
उसे रोज एक घंटा हिंदी भाषा हिंदी भाषा के शब्द बोलने का अभ्यास कराना चाहिए। सुहेल को भाषा प्रयोग के अधिकाधिक अवसर व प्रोत्साहन देना चाहिए। अगला, सुहेल को बार बार उसकी त्रुटियों के बारे में बताना चाहिए। अगला, सुहेल की मातृभाषा का प्रभाव लक्ष्य भाषा होना चाहिए। आइए विकल्प देखते हैं। उसे रोज एक घंटा हिंदी भाषा शब्द बोलने का अभ्यास करना चाहिए। ये कोई तरीका नहीं, ये तो रट्टा मारने वाली बात हो गई, विकल्प एक कट गया। सुहेल को भाषा प्रयोग के अधिकाधिक अवसर व प्रोत्साहन देना चाहिए। चलिए मान लेते हैं एक मिनट के लिए सही हो सकता है। अगला विकल्प, सुहेल को बार बार उनके त्रुटियों के बारे में बताना चाहिए, इससे तो ये डिमोटिवेट हो जाएगा तो उत्साहित हो जाएगा। विकल्प से भी आपका गलत है। सुहेल की मातृभाषा का प्रभाव लक्ष्य भाषा, ये आपका ज़रूरी नहीं है, ठीक है। इस प्रकार विकल्प भी आपका क्या है, सही है। सुहेल को इस प्रकार क्या होगा कि एक शिक्षक को चाहिए कि वह सुहेल को भाषा के प्रयोग के अधिक से अधिक अवसर दे, वह प्रोत्साहन दे, जिससे भाषा के प्रति उसकी रुचि बढ़ेगी तथा उसकी त्रुटियों में सुधार होगा, क्योंकि अधिगम एक सतत एवं व्यापक प्रक्रिया है। इस प्रकार विकल्प भी आपका क्या होगा, सही होगा, क्योंकि सुहेल को भाषा प्रयोग के अधिकाधिक अवसर देने चाहिए और उसे प्रोत्साहित करते रहना चाहिए, ठीक है। अगला प्रश्न देखते हैं। भाषा के भाषा के संदर्भ में निदानात्मक परीक्षण का उद्देश्य क्या है, ठीक है। अब आइए विकल्प देखते हैं। निदानात्मक परीक्षण का उद्देश्य देखना हमें। बच्चों हेतु भाषा प्रयोग के अवसर जुटाना, बच्चों के बच्चों को अगली कक्षा में प्रोन्नत करना, बच्चों को विभिन्न श्रेणियों में विभक्त करना, बच्चों की भाषा प्रयोग प्रयोग संबंधी कठिनाइयों के संभावित कारणों की पहचान करना। अब निदान निदान का तात्पर्य क्या होता है ये पहले समझ लेते हैं। निदान का मतलब होता है कारणों का पता लगाना। निदान का शाब्दिक अर्थ ही हो गया कारणों का पता लगाना। जब कारणों का पता लग जाता है तो उसके बाद क्या किया जाता है, उपचार किया जाता है। जैसे उदाहरण के मान उदाहरण के लिए मान लीजिए, यदि एक मरीज एक डॉक्टर के पास जाता है तो सबसे पहले डॉक्टर उसका निदान करता है, ठीक है। ये जानने की कोशिश करता है कि उसके, उस रोगी के अस्वस्थ होने के कारण क्या है। तो कारण जानना ही क्या कहलाएगा, निदान कहलाएगा। अब निदान जानने के बाद ही एक डॉक्टर वो दवा देता है, वो इलाज करता है, वही क्या कहलाता है बाद में, उपचार कहलाता है। इस प्रकार इसमें बच्चों हेतु भाषा प्रयोग के अवसर जुटाना, अवसर जुटाना ये कौन सा तात्पर्य है, ये इसके लिए कोई समय आएगा निश्चित, ये वैसे ही गलत हो गया। बच्चों को अगले कक्षा में प्रोन्नत करना, आगे बढ़ा देंगे आप तो वैसे ही वो नहीं सीख पाएगा। बच्चों को भिन्न श्रेणियों में करना, ये तो ऐसे ही गलत हो गया, बाल केंद्रित शिक्षा का हनन हो गया। इस प्रकार विकल्प डी आपका क्या है, सही है। बच्चों की भाषा प्रयोग संबंधी कठिनाइयों के संभावित कारणों की पहचान करना, कारण को जानना ही क्या कहलाता है, निदान कहलाता है। इस प्रकार आपका विकल्प डी क्या हो जाएगा, सही हो जाएगा।
अगला प्रश्न, भाषा के सतत और व्यापक मूल्यांकन का उद्देश्य क्या है? भाषा के सतत और व्यापक मूल्यांकन का उद्देश्य क्या है? आइए विकल्प देखते हैं। बच्चों की सीखने की प्रक्रिया को समझकर उपयुक्त शिक्षण अधिगम प्रक्रिया अपनाना। अगला, अगली कक्षा में प्रोन्नत करना, बच्चों की त्रुटियों की पहचान करना, मूल्यांकन की परंपरा का निर्वाह करना। ठीक है, मूल्यांकन की परंपरा का निर्वाह करना। अब आइए इसको देखते हैं। बच्चों की सीखने की प्रक्रिया को समझकर उपयुक्त शिक्षण अधिगम प्रक्रिया अपनाना। चलिए मान लेते हैं एक मिनट के लिए सही है। अगला विकल्प देखते हैं। अगली कक्षा में प्रोन्नत करना, फिर वही नकारात्मक वाक्य हो गया। बच्चों की त्रुटियों को पहचानना, त्रुटि पहचानना, ये कौन सी आपकी सतत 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 और व्यापक मूल्यांकन है। मूल्यांकन की परंपरा के निर्वाह करना। अब परंपरा ये कोई नियम थोड़ी चल रहा है इसमें, ये आपका विकल्प ऐसे ही गलत हो गया। इस प्रकार विकल्प ए आपका क्या है, सही है। अब क्या कह रहा है, भाषा का, भाषा के सतत और व्यापक मूल्यांकन का उद्देश्य क्या है? तो भाषा के तो बच्चों के सीखने की जो प्रक्रिया को समझकर उपयुक्त शिक्षण एवं प्रक्रिया अपनाना क्या होता है, भाषा के सतत एवं व्यापक मूल्यांकन का उद्देश्य होता है। इस प्रकार विकल्प ए आपका क्या हो जाएगा, सही हो जाएगा। ठीक है, अगला प्रश्न देखते हैं। उपचारात्मक शिक्षण की सफलता मुख्यतः किस पर निर्भर करती है? उपचारात्मक शिक्षण की सफलता मुख्यतः किस पर निर्भर करती है? उपचार करना। उपचारात्मक मतलब उपचार करना, तो ये हम सभी जानते हैं कि निदान के बाद ही उपचार आता है। तो ठीक है, देखते हैं। बच्चों की समाज समाज सांस्कृतिक पृष्ठभूमि पर बच्चों की भाषा बच्चों की समाज सांस्कृतिक पृष्ठभूमि पर, अगला बच्चों की भाषागत त्रुटियों की सूची बनाने पर, अगला समस्याओं की पहचान पर, अगला समस्याओं के कारणों की सही पहचान पर। अब हमने अभी अभी कहा कि निदान के बाद ही क्या आता है, उपचार आता है। कह रहा उपचारात्मक शिक्षण की सफलता मुख्यतः किस पर निर्भर करती है? तो उपचारात्मक शिक्षण की सफल शिक्षण की समस्या मुख्यतः समस्याओं की पहचान पर निर्भर करती है, क्योंकि शिक्षण में जिस प्रकार की भी समस्या आती है उसे उपचारात्मक शिक्षण के माध्यम से ही दूर किया जा सकता है। तात्पर्य आप ऐसे ही समझ लीजिए कि उपचार कब कब सही तरीके से होगा, जब उसका निदान सही तरीके से हो। अभी मान लीजिए कोई मरीज हो, एक मिनट के लिए आप उदाहरण में मान लीजिए कोई मरीज हो, ठीक है, उसे बुखार रहा हो, ठीक है, उसे एक मिनट के लिए बुखार रहा हो। अब उपचार निदान सही से नहीं किया गया, हमें कारण नहीं पता लगा पाए कि बुखार है या नहीं है, और हम सीधे सर्दी की दवा दे दी। तो जब सही तरीके से निदान किया जाएगा तभी सही तरीके से उपचार किया जाएगा। तो वही कह रहा है उपचारात्मक शिक्षण की सफलता किस पर निर्भर करती है, तो समस्याओं की पहचान पर। इस प्रकार विकल्प सी आपका क्या होगा, सही हो जाएगा, अर्थात निदान पर। ठीक है, विकल्प सी आपका क्या है, सही है।
और अगला और अंतिम प्रश्न आज का देखते हैं उच्च कक्षाओं में, यानी ये जूनियर के लिए है, ठीक है। उच्च कक्षाओं में क्या है? साहित्य साध्य और भाषा कौशल साधन। अगला विकल्प, केवल छंद केवल छंद अलंकारों को समझने का प्रयास करना ही भाषा शिक्षण का मुख्य उद्देश्य है। अगला, भाषा कौशल साध्य और, और साधन है साहित्य। अगला, भाषा की पाठ्य पुस्तक में अत्यंत महत्वपूर्ण है, ठीक है। अब देखिए इसमें क्या कह रहा है कि उच्च प्राथमिक स्तर पर भाषा शिक्षण की प्रक्रिया में सबसे अधिक महत्वपूर्ण क्या है, ठीक है। तो आइए विकल्प देखते हैं। कह रहा प्रश्न में उच्च कक्षा में, पुनः एक बार प्रश्न ध्यान से समझिएगा, कहना क्या चाह रहा है कि उच्च कक्षा में, ठीक है, उच्च कक्षा में क्या कहने का तात्पर्य है। अब इसमें क्या होता है, आइए विकल्प देखते हैं। साहित्य साध्य है, साहित्य साध्य है और भाषा कौशल साधन, साहित्य साध्य है और भाषा कौशल साधन। आइए हम इसे अपने भाषा में एक्सप्लेन करते हैं, फिर विकल्प देखते हैं। तो उच्च कक्षाओं में क्या होती है, भाषा के सभी जो कौशल होते हैं वो साध्य के रूप में होते हैं। उच्च कक्षाओं में भाषा के सभी कौशल साध्य के रूप में होते हैं, साध्य के रूप में होते हैं, तथा जो साहित्य होता है वो साधन के रूप में होता है, ठीक है। जो कौशल होते हैं, आ, कोई भी कौशल हो, ठीक है, वो साध्य के रूप में होगा, और जो साहित्य होगा वो साधन के रूप में होगा। तो आइए विकल्प देखते हैं। विकल्प में करा साहित्य साध्य के रूप में है, ये बिल्कुल गलत है, क्योंकि साहित्य किसके रूप में है, साधन के रूप में होना चाहिए। केवल छंद अलंकारों को समझने का, अब केवल वैसे जुड़ा है, विकल्प आप काट दीजिए, केवल ही, ये सब आपके विकल्प वैसे ही नकारात्मक है। भाषा कौशल साध्य है और साधन है साहित्य, बिल्कुल सही, ये विकल्प सी आपका क्या है, सही है कि उच्च कक्षा में क्या होता है, जो सभी कौशल होते हैं वो साध्य के रूप में होते हैं और जो साहित्य होता है वो किसके रूप में होता है, साधन के रूप में होता है, ठीक है। भाषा की पाठ्यपुस्तक, पाठ्यपुस्तक जरूर नहीं है, विकल्प ही आपका क्या हो गया, कट गया, हमें रट्टा थोड़ नहीं माना है। इस प्रकार विकल्प सी आपका क्या हो जाएगा, सही हो जाएगा। उम्मीद करते हैं आज की कक्षा आपको समझ में आई होगी। अगले सेट की चर्चा हम अगले वीडियो में करेंगे। यदि आपको वीडियो पसंद आए तो आप वीडियो को शेयर और लाइक ज़रूर करें। आज की क्लास में इतना, इतना ही, धन्यवाद।